नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel rare facts में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जापान के बारे में। जापान एशिया महाद्वीप का एक देश है और जापान की राजधानी की बात करें तो वो टोक्यो है, जो कि वहाँ का सबसे बड़ा शहर भी है। दोस्तों, जापान का क्षेत्रफल तीन लाख सतहत्तर हजार आठ सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर है। जापान चार बड़े और छह हजार आठ सौ बावन छोटे द्वीपों का एक समूह है। जापान के पड़ोसी देश चीन और कोरिया और रूस है। जापानी अपने क्षेत्र, अपने देश को निप्पन कहते हैं, जिसका अर्थ है उगते हुए सूरज की धरती। जापान चारों ओर से समुद्र से घिरा है, फिर भी 28% मछली दूसरे देशों से मंगाता है। जापान में 1 जनवरी को नववर्ष का स्वागत मंदिर में 108 घंटियां बजाकर किया जाता है। दोस्तों, जापान में 10 साल तक की उम्र के बच्चों की कोई परीक्षा नहीं होती। जापान में के अखबारों में केवल आधुनिक जानकारी और आवश्यक खबरें ही छपती है, जो अपने आप में अविश्वसनीय है। जापान में छात्र और अध्यापक मिलकर एक साथ क्लासरूम की सफाई करते हैं। दोस्तों, मुसलमानों को नागरिकता न देने वाला जापान इकलौता देश है। जापान में मुसलमान किराए के मकान में भी नहीं रह सकते। जापानियों के पास सॉरी कहने के 20 से ज़्यादा तरीके माने जाते हैं। यहाँ 4 अंक को अशुभ माना जाता है। परमाणु हमले झेलने वाला जापान इकलौता देश है। अमेरिका ने यहाँ 6 और 9 अगस्त 1945 को परमाणु बम गिराया था। दोस्तों, जापानी समय के बड़े पक्के होते हैं। यहाँ ट्रेन भी ज़्यादा से ज़्यादा 18 सेकंड लेट हुई है। जापान में बच्चों से ज़्यादा पालतू जानवर पाए जाते हैं। यहाँ काली बिल्ली को गुडलक माना जाता है। यहाँ 98% सिर्फ लड़कों को गोद लिया जाता है ताकि फैमिली बिजनेस संभाल सकें। और जापान में कहा जाता है 90% स्मार्टफोन वाटरप्रूफ है। दोस्तों, टेक्नोलॉजी के मामले में जापान का कोई देश मुकाबला नहीं कर सकता। यहाँ बिल्डिंग के बीच में हाईवे भी बने हुए हैं। जापान में एक ऐसा आइलैंड है जहाँ सिर्फ खरगोश रहते हैं। जापान के एक गांव में सिर्फ लोमड़ी ही रहती है। जापान के अधिकतर गलियों का कोई नाम ही नहीं है। जापान अठारह सौ चौरानवे से पिचानवे में चीन व 1904 व 5 में रूस के साथ युद्ध भी कर चुका है और वह रूस से जीत भी गया था। राजधानी टोक्यो दुनिया की सबसे बड़ी जनसंख्या वाला शहर है और दूसरा सबसे महंगा शहर है। जापान में टॉयलेट पेपर से ज़्यादा पेपर कार्टून छापने में इस्तेमाल होता है। दोस्तों, जापान का ओकुनोशिमा द्वीप सिर्फ चूहों से भरा हुआ है और माउंट फूजी जापान का सर्वाधिक ऊंची चोटी मानी जाती है। दोस्तों, दुनिया का पहला उपन्यास 11वीं शताब्दी में जापानी भाषा में द टेल ऑफ गेंजी नामक मुहासा की शिकुबो ने लिखा था। जापान का सबसे पुराना काव्य संकलन मान्योस है। जापान राजघराने का इतिहास 2000 साल पुराना है, जो कि सबसे ज्यादा है।
सुमो जापान का राष्ट्रीय खेल है और बेसबॉल सर्वाधिक पसंदीदा खेल है वहां पर। जापान 1964 में टोक्यो ओलंपिक का आयोजन कर चुका है। जापान मोटर वाहन का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। जापान के अंतरिक्ष एजेंसी का नाम जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी है। जापान का 70% हिस्सा पहाड़ी है और इसमें 200 ज्वालामुखी भी है। जापानी यहाँ का राजभाषा मानी जाती है। जापान में हर साल लगभग 1500 भूकंप आते हैं, यानी कि हर दिन चार बार। तो ये थी आज की वीडियो जापान के बारे में। ये सारे रोचक तथ्य जानकर उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आए होंगे और अच्छा भी लगा होगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आती है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।